वहां एक बहुत ही ज्यादा इंट्रेस्टिंग बॉक्स आया है दोस्तों यह है आरो जी इस्ट्रिक्स जी सिक्स्टीन का बॉक्स मतलब कि आसुज का नयवाले गेमिंग सीरीज का सबसे ज्यादा नयवाला वेरियंट और इस वहीं लैप्टॉप को लिटरली हम लोग दो हफ दिलवाएंगे स्टार्ट करते हैं इसके अन्बॉक्सिंग से किसम कॉम्पैक्ट सा बॉक्स है लेटरली असे गोदी में आ जाएगा और हम जो मिदल क्लास बच्चे हैं उनके लिए एक लैप्टॉप भाई से लेके आते हम लोग सबसे पर एक काफी आर्टिस्टिक सा बॉ इसको पैस नीचे करोगे लैप्टॉप अपने आप उपर हो के आता है भाई जिसने भी बॉक्स देफिनेटली वाई उसको मेरे तरफ से यह रहा अपना लैप्टॉप और भाई देखने में कितना अधा प्रीमियम लग रहा है यह जो अरोजी का लोगो है ना भाई इसके इमोशन जुडाए मेरा बहुत ज्यादा अमेजिक लगता है और बॉक्स का हाल देखो अभी आपको अड़ाप्टर मिलते है इसके भी कॉल्डी काफी अच्छी है और यह 280 वाट का अड़ाप्टर है इस वाले पावरफुल मशीन को चलाने के लिए आपको यह भी पावरफ आपको इसके हालाइटिंग फीचर्स दिखायता हूं 240 हर्स का पूरिफरेश रेट मिलेगा 500 निट्स की ब्राइटने से 100 डिस्प्ले वाला सारा फीचर से इन सभी को हम नोंने टेस्ट कर रखा है आपको बताएं कि यहां चीज अभी पहले इसकी सफाइक कर लेते हैं अगर कीबोर्ड की बारे बात किया जाए फुल और यहां पर इस ट्रिक्स की ब्रैंडिंग है बिल्ट जो है चाओ तरफ से प्लास्टिक यूज के आ गया पीछे के साइट से भी लेकिन जो डिजाइनिंग है लैप्टॉप की वह बहुत जादा अची है हर तरफ सापको गेमिंग क्छार इंग कीबोर्ड साइब से देख रहों और और आगे की साइट से भी लाइट इसके तरह आती है जो कम्प्लीट गेमिंग लुक देता ऐसको चार्जिंग लूक है नहीं चार्जिंग पर दो यहां पर सारे काम हो जाएंग आपके तो मिल रहें और बैक י पूरा एर वेंट है यहाँ पर डिफिनेटली भाई सारी ठंडर कोन ने बहीं रहेगी और जब भी आप लैप्टॉप को टेबल पर रखते हो लाप्टॉप हलका सर्फस से उपर उठावा रहता है क्योंकि इसके पैटिंग थोड़ी सी बड़ी सी है जिसके वाइसे बना रहे है लेकिन मुझे लगता थोड़ा सा और टेल्ट होता ना तो जादा कर्मेंट हो जाता और जैसे आप ओपन करते हो इसका डिस्प्ले ओन हो जाता है अपने डिजाइन तो बहुत प्रॉपर है लेकिन सबसे इंट्रेस्टिंग मुझे लगा इनका यह इंडिकेशन लाइट स की सबसे यूज़ करते हैं उसको लिए और यहां पर पांच होट कीज है कीबोर्ट के अंदर मेकैनिकल फील है लेकिन आट अट सेम ताइम काफी सॉफ्ट टच भी है और जिसका रिस्पांस टाइम होई बहुत कुईक है लिटरली बड़न दबाती वापस फिक देता है यह होते हैं गेमर्स को समझ लो बार तो अगर मैं तो टाइपिंग डेस्ट करता हूं दोस्तों इसका स्पेस बार दबाने में अलगी फील आ रहा है यार मजा आ गया इवन के टेश्पार भी काफी बड़ा सा है कहीं से दबालो भाई हर जगा से काम करता है बट ऊपर से दालना पर लागा और इसके डिस्प्ले को डिफिनिटली बॉल रहों कि इतना अच्छा डिस्प्ले एक्ट्वल में ये 2K QSD प्लस डिस्प्ले डिप्ले डिड़ लागे रहा हूं लैप्टॉप के अंदर को भी ब्रैंड बहुत मुश्किल दे पाता है लेकिन आसुस ने ड डिफिनिटली करके दिखाया आपके लिए और ये 16 इंच के डिस्प्ले है और अब भी अमनों लैप्टॉप के पर 4K वीडियो प्ले कर रहे है क्या कमाल कॉलिटी आ रही है और अगर मैं आपको हलका सर तिल्ट करता हूं लैप्टॉप को इसका कलर भी डिफिनिटली थोड कम ब्राइट नहीं है वो शाय से सॉफ्टर अप्लेट के बाद फिक्स के आ जा सकता है लेकिन यह वाले डिस्प्ले पान सो निट्स के ब्राइटनेस के साथ आ रही है अब यह लोग आउट डॉर में 8K वीडियो प्ले कर रहे है यहां पर वीडियो काफी स्मूथ चल रहा ह और इसके डिस्प्ले अराम से वीजिबल है इस वाले लैप्टॉप के में अराम से आउट डॉर में यूज कर सकता हूं कोई ऐस सच इशू नहीं होने वाला मुझको बेस्ट बात है कि इसका मैट डिस्प्ले रिफ्लेक्शन में नहीं दे रहा है आसुस ने इसको इतना कॉ से लैप्टॉप लगता है देखने में ना तो माइंड बोलता है भाई कि इतना भार ही नहीं है लेकिन है बार ही एक और रिफ्रेश रेट का है और वहां पर 165 हर्ट मिल रहा है और डिफ्रेट लेकर मैं बता हूं तो मेरा फेवरेट वेरेंट इस वह लाइन अप का जो मेर पास आसुस ने भेजा है वही वाला है एक लग 80 रुपी के साफ से काफी सारा वैल्यू प्रवाइड हो रहा है यहां पर टू के डिस्प्रेश तो है जो इसका स्पीकर है फुल वॉल्म पर है इसकी होट की संट डाट ली यहां से आप वॉल्म बढ़ा सकते हो तो एक्चुल में इसके स्पीकर है तो काफी लाउड और क्वालिटी वाइस भी काफी अच्छा है अच्छी बात यहां पर की की डॉल्म पी एक्टमस कभी सपोर्ट मेलेगा गेमिंग कर तो वह हीटफोन या पर मूवी देख तो हीटपोन यूज कर रहे हो एक्स्पीरेंस अब बात करते हैं परफॉर्मस के बारे में आपको बतायता है मैंने आइन फ्रटीन जनेशन इसके अंदर और और आर्टी एक्स फॉर्टी सिक्स्टी मिलता है तो लाट जीबी के राम के साथ आता है यह वाला लैप्टॉप मैक्सिमम आप 64 जीबी तक लेकि जा सकते है उस 2720 आया है और मल्टी कोर्स पे बारह हजार 371 आया बहुत जादा फ्लैक्शिप स्कोर है यह वाला गया और यहां पर बत्तिया पूरी हड़ी हो चुकी है और यह भी स्कोर बहुत जादा अच्छा है इस लैप्टॉप के स्कोर से आपको लास्ट वेरेंट जो है इन्वीडि डिस्प्ले डारेक्टली जीप्यू से पावर लेता है जैसे ग्राफिक्स को लोड़न में 9-10% का पावर बूस्ट मिलता है और गेमिंग के बारें बात की जाए पर जीटी फाइव मेरा फेवरेट गेम है यह मोस्ती सब लोग खेलते भी हैं बाकि हम लोने पर पांचे गेम एक दम तगड़ा लग रहा है दोस्तों एक दम रिलिस्टिक कोई भी एफ्पेस ड्रॉप कुछ भी नहीं हो रहा है वैसे जीटी जो गेमें काफी ज्यादा ऑप्टिमाइज़ है अभी पीसी कहीं साप से अरे ताव वेड़ का डिटेल सारक पत्ता दिख रहा है अच्छे से यहीं ग्राफिक्स मुझकी चाहिए लाइफ में अपने आज लड लेते ही पर कर दो कि अ कि कि पांच चार प्रिस उस्वाट आगया भाई खेंग जाएगा ऐसाओ अच्छा अब्र मर गए अलमोस्ट आते गंटे गेमिंग की है और लैप्टव एक्ष्में और काफी हीट भी हुआ है और हीटिंग कंट्रोल करने के लिए आसुस ने इसके अंदर तीन फैन दिये हैं दोस्तों और तीनों फैन लिटरली पंदरा डिगिटक टेंपरिचर कूल कर सकते हैं आशुस ने ऐसा बोला है हमारी टेस्टिंग में हीटिंग फील हुई हम लोग को लेकिन अच्छी बात यह है कि फैन लिटरली अवाज ही नहीं करते हैं इवन कि इसके ज हम लोग ने अपने टीम से काफी सारी वीडियो इसको पर एडिट कर आई है और इसका जो डिस्पले है वह बहुत ज्यादा हेल्प करता है तगले इडिटिंग करने में क्योंकि यह DCI P3 गमेट वाला डिस्पले और यह Pantone सर्टिफिकेशन के साहता है मतलब color accuracy बहुत अच् फोटोशॉप और प्रिमेर प्रो बहुत अच्छा इसके उपर रन किया है और experience बहुत अच्छा है इसका और बैटरी के बारे बात करें 90 वाटर की बैटरी हमारी जन्ता दोस्तों मुबाइल वाली है तो अगर इमेज में करवर्ट किया जाए 24,300 इमेज की बैटरी है और ड सब्सक्राइब मैंने कुछ नहीं हो रहा है brightness घटाता हूं कुछ भी नहीं हो रहा है और यहीं सेम जिसका अभी maximum brightness भी फच जाता है दूसरी बात गेम खेल दे गेलते इसका जो यह लेफ्ट और राइट वलकी है कभी-कभी यह भी अन्रिस्पॉंसिव हो जाता है और विंड लुक्त के सारे solution के तरह restart करके इसके brightness आची वाफस लाइन पर देखो नीचे कर रहा हूं हलकी से brightness कम हो रहे है अब इसके brightness ही लग रही है तो आपको दिखा देता हूं इसके अंदर यह आरू अर्मर क्रेट्ट कर सकते हूं अपने laptop और ओर क्लॉग भी कर सकते हो यहां पर औ और एफेक्ट्स में आओ उसके बाद भाई स्टाटिक कर दो इसको ब्रीधिंग कर दो स्टॉबिंग कर दो कलर साइकिल कर दो रेंबो कर दो बेस्ट अब दो किस्पिट के ते चल रही है स्टारी नाइज भी इसके अंदर यह अड़ाप्टिव है वाल पीपर के चेंज कर रह और जो इंडिगरेशन या जो डिस्प्लेइटली फ्लैक्शिप लेवर का लैप्टॉप है जो एक्स्पिरियंस आपको इस लैप्टॉप को साथ मिल रहा है डिफिनेटली भाई डिजर्फ करता है लेकिन दोस्तों इस वाले प्रैसिंग को और कम करने के लिए हमारे पास आ करो बहुत मुश्कल से मिल पाता है यह डिस्कांट तो मेरे लिए लैप्टॉप डिफिनेटली रिकमेंडेट इसका बेस्ट बाइंग लिन डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा आपको और फर्स्ट कमेंड ही पिन कर देंगे हम लोग इस कुपन को पर दोस्तों का शेर कर सकती और अगर आपको बेस्ट ब्रैंड आपको पता है तो इसको प्रिकाउट कर सकते हैं और अगर आपको कोश्चन है इस लैप्टॉप से रिलिटेट तो डिफिनेटली वाइक कमेंड में पूछ लेना सबकर रिप्लाई करेंगे और सारा कमेंड में पढ़ने वाला इस बार इ आस वाच ब्राण सौच ब्राण सुच ब्राण सुच झाज